Good evening everyone, welcome to Ambitious Baba. So class number seven, seven topic क्या है? Computer security. देखो Computer Security जो है एक बहुत ही वास्ट टॉपिक है, बहुत ही बड़ा टॉपिक है और जिसको समझने के लिए अभी पूरी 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 रिसर्च पैनल्स हैं, कितने लोग हैं जो इसकी Computer और इंटरनेट नेटवर्क Security को बचा रहे हैं, क्योंकि सारा डेटा, ये जो आप पीडीपी पॉलिसी देखते हो, प्राइवेट डेटा पॉलिसी देखते हो, ये जो भी आप समझ रहे हो कि आपको डेटा को ब्रीच हो जा रहा है, डेटा हैक हो जा रहा है, कभी कहीं ऑनलाइन साइबर क्राइम जो भी हो रहे हैं, सारे जो हो रहे हैं आपके इसके Computer Security के अनअवेयरनेस के कारण हो रही है। तो एक बहुत बड़ा टॉपिक है अनअवेयरनेस Computer साइबर Security. लेकिन क्योंकि हम लोग अभी यहाँ पर Computer Security पर रिस्ट्रिक्ट किए हुए हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Computer Security में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि हम लोगों ने बहुत ही डिजाइन करके कस्टमाइज करके आपके सामने लेकर आए हैं। तो यहाँ पे हम लोग इस टॉपिक को कवर करेंगे Computer Security को। लेकिन मैं आपको पहले बता दूं, Computer Security और साइबर Security एक बहुत ही वास्ट टॉपिक है, बहुत वास्ट टॉपिक है और बहुत ही बड़ा एक ओशियन है। तो हम लोग उस पूरे ओशन में जाकर डूबेंगे नहीं, हम लोग बस ऊपर ऊपर से आपके लिए जो कस्टमाइज जो कोर्स किया हुआ है, जो दो तीन स्लाइड्स किए हुए हैं, बस दो तीन स्लाइड्स को अच्छे से समझ लेंगे कि आपके इसके क्वेश्चंस ना छूटे। तो क्लास नंबर सेवन Computer Security, इसको देखते हैं हम लोग। और क्लास सिक्स में जो हम लोगों ने पढ़ा था उसको थोड़ा सा एक क्वेश्चन, उसके पांच क्वेश्चन कर लेते हैं, जैसे कि हम लोगों ने ट्रेंड बनाया हुआ है। एक physical connections between the micro processor memory, micro processor जो मेमोरी के बीच में, ये जो केबल हम लोग को नहीं दिखता है, जो आप Computer कभी खोलोगे तो आपको यहाँ पर छोटे छोटे येलो और रेड केबल दिखते हैं, वो मेमोरी से जो आपके माइक्रो कंप्यूटर्स के अदर पार्ट में जो कवर होता है उसको हम लोग बोलते हैं एड्रेस बस। याद रखना आप, एड्रेस बस। बस इसलिए यूज करते हैं क्योंकि बस को यहाँ पे एज ए लाइन यूज करते हैं, एड्रेस लाइन केबल इसके लिए यूज करते हैं। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लो। A physical connections between the micro processor memory and the other parts of the micro computer is known as the address bus. इसको, इसको हम लोगों ने कवर नहीं किया था, जैसे कि हम लोग क्वेश्चन में कवर कर लेते हैं तो उसको आप याद कर लो, एड्रेस बस, ठीक है। फिर अब यहाँ से तो हम लोगों ने किया था multi user systems provided the cost saving for the small business because they use the single process. अब क्या है, एक सिंगल प्रोसेसिंग यूनिट है, एक ही आपका बड़ा सा सर्वर है, एक ही सीपीयू है, और आपने क्या किया हुआ है, इस तरीके के टर्मिनल्स लगाए हुए हैं, इस तरीके के टर्मिनल्स लगाए हुए हैं, मतलब आपने स्क्रीन लगाया हुआ है। अब किसी को यहाँ पे कुछ इनपुट करना है तभी डेटा यहाँ जाएगा, कोई भी अगर यहाँ से कुछ इनपुट कर रहा है तभी डेटा यहाँ जाएगा। तो बेसिकली ये जो होते हैं ये आपके लिए सिर्फ स्क्रीन होते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको Computer बोलते हैं? नहीं, Computer का एक अलग यूनिट होता है, Computer में एक अलग यूनिट होता है, मॉनिटर, सीपीयू, वर्क स्टेशन और पर्सनल Computer बिल्कुल सेम है। पर्सनल Computer अगर आप अपने घर के जो पीसीज होते हैं उनको यूज करते हो, और वर्क स्टेशन आपके जो Computer में आपको जो लगाए रहते हैं, फिक्स रहते हैं, उसको वर्क स्टेशन बोलते हो। हालांकि दोनों का फिजिकली मतलब सेम है, लेकिन उसको आप अपना डेफिनेशन कर लेते हो। मेन फ्रेम्स Computer बिल्कुल अलग है, एक बड़ा सर्वर Computer इसको बोलते हैं। ये तो है नहीं, हम लोगों ने पढ़ा है क्लास टू या क्लास वन में, आप इसको देख लेना। तो ये जो टर्मिनल्स जो एक ही सीपीयू से कनेक्टेड रहते हैं उसको बोलते हैं डम्ब टर्मिनल्स। क्या बोलते हैं उसको? डम्ब टर्मिनल्स, मतलब वो बस आपको टर्मिनल की तरह दिखता है, ठीक है।
फिर if you wish to extend the length of the network without having the signal degrade, अगर आप बिना सिग्नल डिग्रेड के ही अगर आप अपने स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हो तो क्या यूज कर सकते हो आप? याद है आपको? रिपीटर। रिपीटर में एग्जांपल देके समझाया गया था कि 100% से कैसे 90 होता है, 90 से फिर कैसे 100 होता है। इस चीज़ को आप देखने के लिए रिपीटर यूज करते हो। आप क्लास एक बार फिर से नहीं देखे हो तो एक बार फिर से जाकर क्लास देख लो। Network components that are connected to the same cable. अब ये इसमें कौन बता देगा? मैंने उस दिन क्या बताया था आपको कि फोटो अगर आपको याद रहेगा तो आपने सारे क्वेश्चंस कर लोगे टोपोलॉजी के बेस पे। ये कौन सा टोपोलॉजी है? स्टार। ये कौन सा टोपोलॉजी है? रिंग। ये कौन सा टोपोलॉजी है? बस। मेश कौन सा है? दोनों किसी के भी सम। अब इसमें ये जो केबल है और ये जो केबल है क्या सेम है? नहीं, तो ये नहीं हो सकता। इसमें ये जो केबल है और ये जो केबल है क्या वो सेम है? नहीं, रिंग नहीं हो सकता। इसमें ये जो केबल यहाँ से चला है वही केबल पूरे अंत तक गया, ये पूरी पूरी लाइन है, बस लाइन है। इसका मतलब जो सेम केबल यूज कर सकता है वो बस यूज कर सकता है। कौन यूज करता है? बस। तो इसका आंसर क्या हो गया? C. A fill in the blanks shares the hardware, software and the data among the authorized user. एक नेटवर्क, एक नेटवर्क आपका एक्सेस देता है कि आप उसके सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर कुछ भी जो है शेयर कर सकते हो, कर दो। तो इसमें बहुत सिंपल से नेटवर्क है। प्रोटोकॉल क्या होता है? Set of rules. Hyperlink क्या होता है? एक लिंक। ट्रांसमीटर क्या होता है? जो सेंडर। तो इसमें बी नहीं, सी नहीं, डी नहीं, ई नहीं, नेटवर्क आंसर सही हो गया, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग computer security. Computer security is the process of the preventing and detecting unauthorised user of the computer. मतलब कि सिंपल सिंपल शब्दों में समझे कि आपके Computer में, आपके Computer में अगर कोई अनऑथराइज्ड एक्सेस है, मतलब आपके घर में कोई अगर अनऑथराइज्ड आदमी घुसता है, अनऑथराइज्ड यूज होता है, उस अनऑथराइज्ड यूज ऑफ Computer को बचाने के लिए जो प्रोसेस अपनाते हैं उसको Computer Security बोलते हैं। उस अनऑथराइज्ड यूजेस को बचाने के लिए जो प्रोसेस यूज करते हैं उसको हम लोग Computer Security बोलते हैं। थ्रेट्स क्या है? थ्रेट्स हैं क्या? थ्रेट्स कैसे कैसे हैं? देखो थ्रेट्स का सबसे पहला टाइप हम लोग देखते हैं वायरस। वायरस क्या है? वायरस भी एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, वायरस भी एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, वायरस भी एक तरीके का कोड है। उसमें यह लिखा हुआ है कि जब आप अपने Computer के, जब अपने Computer के फोल्डर ए में बी फाइल पे जब आप राइट क्लिक करते हो, राइट क्लिक करते हो, ये ये पूरा कोड में लिखा हुआ है, सॉफ्टवेयर लैंग्वेज में लिखा हुआ है, तो आपकी पूरी पूरी फोल्डर ये डिलीट हो जाए। इस तरीके के सॉफ्टवेयर जो कि जिसका इंटेंशन गलत कामों के लिए होता है, मैलवेयर के लिए होता है, जिसको जो इसको वायरस बोलते हैं। और वायरस की खास बात क्या है कि वायरस अपने आप को रिप्रोड्यूस कर लेता है। अगर एक बार Computer वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है तो वो वायरस कई मल्टीपल स्प्रेड हो जाता है।
ठीक है, जैसा अभी कोरोना का टाइम चल रहा है, कोरोना में क्या है प्रॉब्लम, क्या हो रही है? कोरोना में प्रॉब्लम ये हो रही है कि वायरस एक बार इंसर्ट कर रहा है बॉडी में और बॉडी के ही पावर को यूज करके वो वायरस जो है म्यूटिलेट हो जा रहा है और बहुत ही ज़्यादा रेप्लिकेट हो जा रहा है, बहुत सारे वायरस उसमें बन जा रहे हैं, वो इफेक्ट कर रहा है। इस तरीके का जो वायरस जो Computer के लिए जो है प्रॉब्लम कर सकता है उस तरह के उसको वायरस बोलते हैं। बहुत एग्जाम्पल है code red, Nimba, SirCam, Melissa, Ripper, M D M A, Locky, कोई भी इसे आप उठाकर अगर आप एक बार गूगल पर सर्च करोगे तो आपको दिख जाएगा कि वायरस, किस वायरस ने कितना हद तक इफेक्ट किया था। ठीक है, स्पाईवेयर, स्पाईवेयर एक ऐसा डिवाइस है जो आपके सीक्रेटली आपको पता भी नहीं चलता है और आपके सारे इन्फॉर्मेशन इंटरनेट पर जो भी आप यूज़ करते हो उसको कैप्चर कर लेता है। आपकी वेब ब्राउजिंग हैबिट क्या है, ईमेल मैसेजेस क्या है, आपका यूजर नेम क्या है, पासवर्ड क्या है, क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन क्या है। इसीलिए बहुत बार अगर आप लोगों में से कोई नहीं जानता तो याद रखना कि किसी भी तरीके का पेमेंट, किसी भी तरीके का बैंकिंग ट्रांजेक्शन करने के लिए गूगल या किसी भी ब्राउजर में, क्रोम, गूगल क्रोम या किसी भी ब्राउजर में इनकॉग्निटो का यूज़ किया जाता है, इनकॉग्निटो टैब का यूज़ किया जाता है। अगर आपको नहीं पता है तो आप अपना Computer खोलो, ब्राउजर खोलो, उसमें आता है एक add new tab, new tab खोलने का ऑप्शन आता है और एक आता है add open new incognito tab. चाहे आपको मोबाइल का ब्राउजर हो या कहीं भी, इनकॉग्निटो जो वर्ड है वो इसीलिए बनाया गया है कि आपके जो स्पाईवेयर है, अगर कुछ कोई इन्फॉर्मेशन अगर आपको सीक्रेटली, सीक्रेटली अगर आपकी इन्फॉर्मेशन को ले रहा है तो इनकॉग्निटो टैब में ऐसा कुछ भी नहीं होता। इनकॉग्निटो टैब कई बार तो ऐसा होता है कि कहीं आप जाते हो किसी भी साइबर कैफे पे या किसी भी जाते हो जहाँ पे Computer यूज करने जाते हो, वहाँ पे आपकी सीपीयू में एक छोटा सा पेन ड्राइव लगा रहता है। ये पेन ड्राइव भी एक तरीके का स्पाई, स्पाईवेयर होता है। आपको लगेगा देखने में कि पेन ड्राइव है, लेकिन करता क्या है, ये आपके हर हिट्स को, आपके कीबोर्ड पे हर हिट्स, हर स्ट्रोक, अगर आप ए दबा रहे हो तो ए, एस दबा रहे हो तो एस, राइट क्लिक कर रहे हो तो राइट क्लिक, बी दबा रहे हो तो बी, पासवर्ड खोल रहे हो तो कुछ भी खोल रहे हो, वो आपके इसको कैप्चर करता है एक स्क्रीनशॉट पे, एक टेक्स्ट पे, और टेक्स्ट को बाद में डिकोड करके पता कर लिया जाता है कि आपका यूजर आईडी और पासवर्ड क्या है। तो ये भी ध्यान रखना रहता है कि कभी भी जाओ आप अगर किसी भी शॉप पे तो वहाँ पे इस तरह का कुछ ना, ना लगाओ, आपको लगेगा वो पेन ड्राइव है, लेकिन वो पेन ड्राइव नहीं होता, वो एक स्पाईवेयर डिवाइस होता है। एडवेयर क्या होता है, आप कुछ अचानक से यूज़ कर रहे हो, आपको एक पेज खोलते हो, आप एक पेज खोलते हो, कुछ भी एक मान लो कोई आ, साइट है एच डी मूवीज़, आपको लगता है कि इस पर बॉलीवुड की मूवी आ रही है, आप उसको खोलते हो, जैसे ही आप उसको खोलते हो खटाक से एक आपके पास एक दूसरा पेज आता है, उसको बोलता है एक्सेप्ट करने के लिए, वो करने के लिए। इस तरीके का जो पेज वो अचानक से लॉन्च होता है in the forms of advertisement, या आप कुछ देखते रहते हो नीचे आता है कि ये एडवर्टाइजमेंट है, इसको ओपन करें, इसको क्लिक करें, इसको सेव करें, डाउनलोड करें, वो जो एडवेयर होता है, एडवर्टाइजमेंट के फॉर्म में जो मालवेयर आता है उसको एडवेयर बोलते हैं। स्पैम क्या होता है, कभी-कभी ये स्पैम तो बहुत ही कॉमन है, अगर आपने जो भी आप मेल आईडी यूज़ करता है, चाहे वो कोई भी मेल आईडी यूज़ करता है, उसके पास अचानक से एक मेल आता है congratulation you have won one lakh rupees, उस तरह के जो मेल्स होते हैं, आप बस ये फॉर्म भर दो, आप ये कर दो, इस तरीके के जो फिशी मेल होते हैं, जो फिशी मेल होते हैं वो आपके स्पैम मेल्स होते हैं, स्पैम मेल्स होते हैं। इसीलिए एक देखो जीमेल में स्पैम बॉक्स बना रहता है कि वो कुछ कुछ चीज़ों को जीमेल खुद से ही आइडेंटिफाई कर लेता है कि नहीं नहीं ये जेन्युइन मेल नहीं है, स्पैम मेल है, तो उसको इमीडिएटली स्पैम फोल्डर में भेज देता है, स्पैम फोल्डर में भेजता है। स्पैम फोल्डर मतलब क्या है, वो जंक फोल्डर है।
ठीक है, फार्मिंग, फार्मिंग देखो, फार्मिंग इंपॉर्टेंट है, फार्मिंग से क्वेश्चंस भी आते हैं और फार्मिंग आपको समझना है। मैं एक साइट बनाता हूँ जिसपे मैं लिखता हूँ A M B I T E O U S B A B A dot com. अब जो हैकर है उसने एक साइट बना लिया ambitiousbaba डॉट कॉम का। जब आप इसको पढ़ते हो तो दिखता है ambitiousbaba डॉट कॉम, जब आप देखते हो तो इसको टाइप कर, लेकिन यहाँ पर अगर ध्यान दो तो यहाँ पे इसको चीज़ों को चेंज कर दिया गया है, आई को ई कर दिया गया है। ठीक है, इससे क्या होता है कि जब आप ambitious, आप जब ambitiousbaba डॉट कॉम की साइट को खोलते हो, आपके पास आता है कि क्या आप खोलना चाहते हो, आप जब इसको खोल दोगे तो ये साइट पूरी पूरी डिफरेंट है और इसमें एग्जैक्टली सेम पेज बना देगा। अगर मैं ambitiousbaba डॉट कॉम को, क्योंकि ये पेमेंट साइट नहीं है या बैंकिंग साइट नहीं है, अगर दूसरे तरीके से समझाऊं, आपको यहाँ से लिखा होगा online S B I dot com. अब यहाँ आई नहीं है, ये S B L dot com है, लेकिन जब आप इस पेज पे जब पहुंचोगे तो आपको बिल्कुल एक ऑनलाइन का आपको दिखाई देगा, online S B L this one, यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड बोलेगा आपको, अपना एस बी आई का यूजर आईडी पासवर्ड डालिए। ये जो पेज को डेवलप करना होता है, जो एकदम सिमिलर पेज आपके एग्जैक्ट साइट से रिप्लिकेट करके बनाता है, उसको बोलते हैं फार्मिंग। वेबसाइट जो डेवलप होता है एकदम सिमिलर लुकिंग लाइक का, उसमें जब आप डेटा डालते हो तब आपको वहाँ पर ट्रैप होने के चांसेज होता है। फिर आता है कुकीज़। कुकीज़ क्या होता है, आप जो भी चीज़ें टाइप करते हो, जो भी चीज़ें लिखते हो, जो भी चीज़ें टाइप करते हो, जो भी चीज़ें आप लिखते हो, उस चीज़ को एक जो है टेम्पररी स्टोरेज में सेव किया जाता है। जस्ट अ सेकेंड, आप जब उसको सेव कर लेते हो, वो जो सेव हो जाता है वो कुकीज हो जाता है। इसलिए कई बार क्या होता है, ब्राउजर खोलने के बाद से आपको बोला जाता है कि आप डिलीट कुकीज़ कर दो। आप कहीं भी, हाँ ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप कभी भी ब्राउजर कहीं बाहर यूज़ करते हो या कुछ भी यूज़ करते हो तो आप क्या करो, सब कुछ यूज़ करने के बाद से वहाँ पे जाओ, ब्राउजर खोलो, ब्राउजर में जाओ, सेटिंग्स पे जाओ, सेटिंग्स में कुकीज़ सर्च करो, कुकीज़, और डिलीट कुकीज़ कर दो। जब आप डिलीट कुकीज़ करोगे तो पूछता है कि एक घंटे का, आधे घंटे, मतलब लास्ट दो दिन का, लास्ट एक वीक का, कि पूरे लास्ट छः महीने का, या जब से पीसी खोले हो तब से। आप अगर एक घंटे से यूज़ किए हो तो लास्ट वन आवर का कुकीज़ डिलीट कर दो। उससे क्या होता है कि जो भी टेम्पररी सेशंस जो बने रहते हैं उसको डिलीट कर देता है, क्योंकि कुकीज़ में बहुत कुछ स्टोर होता है, ये बहुत लोगों को पता नहीं है। ठीक है, इसलिए दो चीज़ें याद रखना, कभी भी बाहर जाओ, एक तो इनकॉग्निटो में आप स्टार्ट करो चीज़ों को करना, इनकॉग्निटो टैब में, और दूसरा कुकीज़ को डिलीट कर दो, कुकीज़ को डिलीट कर दो। ये दो चीज़ें अगर आप अगर रखोगे तो आपकी अवेयरनेस लगती है Computer सेक्टर में थोड़ी बहुत है। मेल बॉम्ब, मेल बॉम्ब क्या होता है, बहुत लार्ज ईमेल आपके पास मेल में आने लगेगा, थाउजेंड्स ऑफ मेल आने लगेगा मेल बॉक्स में, आपका मेल बॉक्स को जैम कर दिया जाएगा। इस तरीके के जो थ्रेट होते हैं वो मेल बॉम्ब बोलते हैं। स्केयरवेयर में क्या है, एक common trick cyber criminal use to make user thinks that computer has become infected. क्या होगा, आपको डरा देगा। अभी देखो क्या है, अभी जिस तरह से कोविड चल रहा है, हालांकि मैं इसको वो मत थ्रेट मत समझो, लेकिन ऐसा समझो अगर आपके पास कुछ आता है कि एक पेज आ गया, अचानक से आप कुछ खोलते हो कोविड के बारे में, क्योंकि लोग इतना कोविड के बारे में पैनिक हुए हैं कि कोविड की सिचुएशन ऐसी आ गई है कि सब लोग पैनिक है, तो अचानक से आता है how to take care, how to take care in Covid टाइम्स। अब आपको ये, क्योंकि अभी सब लोग हैं तो सब लोग सोच रहे हैं कि कोविड टाइम्स खोल देते हैं, फिर आपने उसको लिंक को खोल दोगे। जैसे ही आप लिंक को खोलोगे आपको ये इलिजिटिमेट साइट पे लेके जाएगा, जो कि साइट आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, और वहाँ पे आपके इस इन्फॉर्मेशन को ले लेगा। इस तरीके का जो डरा के जो चीज़ वेयर बनती है वो स्केयर वेयर बोलता है। स्केयर मतलब डराना और वेयर मतलब मालवेयर, जिस तरीके की बात करते हैं। स्नीफर्स, स्नीफर्स क्या होता है, एक ट्रैफिक से दूसरे ट्रैफिक में जब नेटवर्क जाता है तो इसको सेंस करता है, इसको ये सेंस करता है, ठीक है। एक ट्रैफिक से एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में जब जाता है तो इस ट्रैफिक को बीच की जो रीड चीज़ों को रीड करने को स्निफ बोलते हैं। स्निफर्स डॉग्स सुना है ना आपने, स्निफर डॉग्स, वो क्या करता है, सुंग सुंग के पहचानता है, सुंग सुंग के डेटा को पहचानता है कि क्या क्या डेटा जो है यहाँ पे जा रहा है, मतलब यहाँ पे कौन आया था, यहाँ पे कौन गया था, किसकी महक थी। उसी तरीके से पैकेट स्निफर्स क्या होता है, वो आपके नेटवर्क को सूंघ सूंघ के देखता रहता है कि कैसे कैसे पैकेट जो है ट्रैफिक मूव हुआ है। फिर आता है रूट किट। रूट किट क्या होता है, अगर आपके एक हाइड ऑब्जेक्ट करते हैं, प्रोसेस को, फाइल्स को, विंडो रजिस्ट्री फाइल्स को पैकेट में वो कर देते हैं, ठीक है, रूट किट में डालते हैं, रूट किट में, ठीक है। इसलिए कभी-कभी आप देखो, आप कोई एप्लीकेशन डालते हो तो बोलता है मोबाइल में कि नहीं नहीं, आपको इसको करने के लिए आपको डेवलपर ऑप्शंस को, डेवलपर ऑप्शंस को, डेवलपर ऑप्शंस को वो करना होगा, इनेबल करना होगा, ठीक है। फिर फिजिंग आता है। फिजिंग में क्या होता है, मेल जो आपको भेजते हो, आपके पास क्या होगा, एक मेल आ जाएगा, मेल में लिखेगा कि बैंकिंग में आपको ये इन्फॉर्मेशन की जरूरत है, आप अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन को इसमें डाल के सबमिट कर दो। ये फिजिंग जो होता है ये थ्रू मेल होता है, फिजिंग थ्रू मेल होता है। और इसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि एक आपकी पर्सनल और सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को ले लिया जाता है, ठीक है। स्पूफिंग क्या होता है, स्पूफिंग मतलब कि कोई इंट्रूडर आइटम्स होता है, जैसे क्या होता है ना कि आप कुछ खोले हुए हो, स्पूफ मतलब आप मान लो कोई किसी को कॉल करते हो, ए बी को कॉल करते हो और बी में आपके कॉल को ट्रैक करके, ट्रैप करके बीच में आपके कॉल को सुन लिया जाता है, इसको बोलते हैं स्पूफिंग। इसी तरीके से अगर आप मेल भेजते हो, एक मेल भेजते हो, आपके मेल को बीच में जो है होल्ड करके क्या कहते हैं, इस मेल को पढ़ लिया जाता है, कंटेंट को पढ़ लिया जाता है। इस तरीके की जो एक्टिविटी होती है उसको स्पूफिंग बोलती है। लेकिन ये सारे अपने जो भी थ्रेट्स बताए, चाहे वो स्पूफिंग हो, चाहे वो स्नीफर्स हो, चाहे वो कुछ भी हो, ये सारे चीज़ों के लिए दो इंपॉर्टेंट Security है। एक Security है फायरवॉल, जो आपके आज के, के मॉडम्स में जो भी आपको इंटरनेट प्रोवाइडर देता है उसको बाय डिफॉल्ट देता है। तो फायरवॉल क्या करता है, आपके सारे पैकेट्स को चेक करता है और जो उसके Security रूल्स, उसको पता है कि कौन स्पैम है क्या स्पैम नहीं है, उस जो भी स्पैम है, उस जो भी अनवांटेड यूजर है उसको बाहर रोकता है और जो भी इसकी ऑथराइज यूजर है उसको अंदर भेजता है। तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट है फायरवॉल। दूसरा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। आप अपने Computer में हमेशा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर रखते हो। होता क्या है, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या करता है, आपको उसको पता है कि ये कौन-कौन से वायरसेज हैं, जो भी नोन वायरसेज हैं उस पर वो अटैक करता है और इमीडिएटली उस फाइल को डिलीट कर देता है। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर होना का बहुत जरूरी है। देखो फायरवॉल आप अपने घर में नहीं लगा सकते, ये कमर्शियल यूज के लिए, ये प्रोफेशनल यूज के लिए होता है। फायरवॉल होता क्या है, आपके आपके पास अगर आप विंडो लिए हो या कुछ भी लिए हो, उनका एक बेसिक फायरवॉल होता है जहाँ पर लिखा था विंडोज फायरवॉल, इसको आप कभी भी जो है ऑफ ना करो, विंडोज फायरवॉल को ऑफ ना करो। और दूसरा होता है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम में हंड्रेड परसेंट होने चाहिए। वो क्या करता है, जितने भी एटलीस्ट नोन वायरस है उससे आपको बचाता है, नोन वायरस से बचाता है, ठीक है। तो ये आपकी Computer Security के लिए जितने भी इंफॉर्मेशन है, इतना ही आपके क्वेश्चंस आएंगे और इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Till then thank you, thanks a lot.